Hello everyone, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बहुत designer blouse बनाने वाले हैं जो कि आजकल बहुत ही ट्रेंड में चल रहा है। इंस्टाग्राम पर इसकी काफ़ी सारी रील्स जो बनी हुई है, तो मुझे कमेंट्स आया था कि मैम इस टाइप का Blouse बताइए, तो आज हम उसी की कटिंग और स्टिचिंग करने वाले हैं। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पर लाइनिंग फैब्रिक लिया है अस्सी सेंटीमीटर और मेन फैब्रिक भी अस्सी सेंटीमीटर लिया है। इसकी कटिंग पहले हम लाइनिंग फैब्रिक पर करेंगे। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे साइड से हाफ इंच की मार्किंग करनी है और ऊपर के साइड से भी मार्किंग कर लेनी है। अब हमें यहाँ पर शोल्डर लेना है, तो हम इसे स्लीवलेस बना रहे हैं, तो मैं यहाँ पर शोल्डर रख रही हूँ सिक्स इंच। वैसे हम फाइव पॉइंट फाइव इंच रखते हैं, लेकिन स्लीवलेस बना रही हूँ तो इसलिए हम सिक्स इंच रखेंगे। आर्मोल भी हमने सिक्स इंच रखा है। यहाँ पर हमारी चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा थर्टी सिक्स का फोर्थ पार्ट नाइन इंच और टू इंच मार्जिन के लिए। टोटल लेंथ हमको फोर्टीन इंच रखनी है, तो वन इंच प्लस करेंगे मार्जिन का, फिफ्टीन इंच लेना है और लाइन को ड्रॉ कर देना है। अब यहाँ पर हमें वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना, वेस्ट थर्टी, उसका fourth part seven point five inch, two point five inch tucks के लिए और टू इंच मार्जिन के लिए। साइड से लाइन को ड्रॉ करना है। वन इंच से आर्म होल के साइड पर गोलाई देनी है। नेक की विड्थ हम टू पॉइंट फाइव इंच रखेंगे। अब यहाँ पर हमें टक्स पॉइंट लेना है, तो वो हम लेंगे टेन पॉइंट फाइव इंच पर। यहाँ से थ्री पॉइंट फाइव इंच, यहाँ से हमें थ्री इंच, टक्स की विड्थ टू पॉइंट फाइव इंच। यहाँ पर शेप देना है। दोनों को लाइन को मेज़र कर लेना है, छोटी बड़ी है उसको हम बराबर करेंगे। इसके बाद हमें नेक को ड्रॉ करना है। यहाँ से इस तरह से गोलाई आएगी। तो नेक देखिए हम थोड़ा सा इस ब्रॉड बना रहे हैं। ये देखिए इस तरह से। अब यहाँ से जितना लिया था थ्री पॉइंट फाइव इंच, दूसरी साइड से भी उतना ही लेंगे थ्री पॉइंट फाइव इंच। नीचे के साइड हमने हाफ इंच लिया और नेक के साइड से हम मार्किंग करेंगे यहाँ पर फाइव पॉइंट सेवेंटी फाइव इंच पर और इस तरीके से शेप दे देना है। जैसे हम कटोरी Blouse बनाते तो कटोरी का शेप देते हैं, वैसे ही शेप देना है इसमें। इस तरह से शेप दे दिया है और इसे हम कट करेंगे।
इतना हम यहाँ पर इसमें पैच लगाएंगे, क्योंकि जो इंस्टाग्राम पर जो मैंने आपको यहाँ पे पिक बताई है वो उसकी जो नेक डीप है वो कुछ ज़्यादा ही है, बट इतना हम नहीं पहन सकते, तो इसलिए हम सेंटर में फैब्रिक लगाएंगे। ये वाली लाइन को ऊपर के साइड पर मिलाना है और उसको कट कर देना है यहाँ से। इसमें हम दोनों साइड मार्जिन ऐड करेंगे और जो हमारी कटोरी और साइड वाला पार्ट है वहाँ पर भी हमको मार्जिन ऐड करना है, तो उसको हम लाइनिंग फैब्रिक पर करेंगे। सबसे पहले स्ट्रेट लाइन ड्रॉ कर लेनी है। तो ये वाले पार्ट को पहले हमें स्टिच सॉरी मार्किंग करनी है। तो पहले एज it is marking करेंगे इसकी। यहाँ पर हाफ इंच मार्जिन का ऐड करना है। जो दूसरा वाला पार्ट है उसमें हमें दोनों साइड मार्जिन ऐड करना है, क्योंकि हमें इसे दोनों साइड से स्टिच करना है। इसको सभी साइड से एज it is लेना है, जिसकी जो गोलाई है वहाँ से हम हाफ इंच एक्स्ट्रा लेंगे स्टिचिंग के लिए। कट करना है। यहाँ पे टक्स पॉइंट जो था उसकी मार्किंग कर लेनी है। यहाँ पर हमें इसमें पैड लगाना होगा।
ये देखिए तो फ्रंट पार्ट हमारा कट हो गया, बैक पार्ट को कट करना है। तो इसके जो हुक होंगे वो बैक पार्ट में ही आएंगे। यहाँ पर हमें स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करके शोल्डर आर्महोल की मार्किंग करनी है। शोल्डर भी सिक्स इंच और आर्महोल भी सिक्स इंच लेना है। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा यहाँ पे, थर्टी सिक्स का fourth part nine inch, two inch margin का टोटल लेंथ हमको फिफ्टीन इंच रखनी है। यहाँ पर हमें वेस्ट का fourth part seven point five inch, two inch margin और वन इंच बैक टक्स के लिए लेना है और साइड से लाइन को ड्रॉ कर देना है। वन इंच से गोलाई देनी है आर्महोल की साइड पर और इसको कट कर लेना है। अब फ्रंट और बैक दोनों पार्ट को हम मेन फैब्रिक पर कट करेंगे। तो मेन फैब्रिक पर कट कर लिया, अब स्टिच करना है। तो उसमें देखिए मैंने यहाँ पे फ्यूजिंग लगाया है जिससे कि हमारा जो Blouse है उसमें बहुत ज़्यादा फिनिशिंग आएगी, इसलिए हमने इसको लगा लिया है। अब यहाँ पर हमें इन दोनों पार्ट को स्टिच कर लेना है। ये देखिए इस तरह से स्टिच किया हमने। दूसरा पार्ट भी सेम इसी तरीके से करना है। यहाँ पे जो हमारा टक्स लगाना है वहाँ पे हमें थोड़ा सा कट लगा देना है ताकि हम पता चले कि यहाँ पर हम पैड लगाने वाले हैं। तो इनको स्टिच कर लिया। अब हमने यहाँ पे पैड लिया, तो ये मैंने थर्टी सिक्स साइज़ का लिया, आप थर्टी एट साइज़ तक का भी ले सकते हैं इसमें। और यहाँ पर इस तरीके से स्टिच कर देना है। देखिए पैड को लगा लिया है। अब इसके ऊपर जो हमारा फैब्रिक है मेन फैब्रिक, इनको साथ में रखकर स्टिच करना है। तो देखिए पहले हम इसको इस तरह से आयरन करेंगे, फिर इसके बाद इसके ऊपर रखने के बाद हमें इसे स्टिच कर देना है सभी साइड से। ये देखिए इस तरह से। अब देखिए ये वाले पार्ट को स्टिच करना है। तो पहले हमने यहाँ पे लाइनिंग फैब्रिक नहीं लिया है, सिर्फ हमारा ये मेन फैब्रिक है क्योंकि इसके हम अंडरग्राउंड फिटिंग करेंगे।
ये देखिए, मेन फैब्रिक को स्टिच कर दिया। अब लाइनिंग फैब्रिक को स्टिच करना है, तो इसके साइड से हम यहाँ पे लाइनिंग फैब्रिक रखेंगे और उसको स्टिच कर देंगे। ये देखिए, यहाँ पर इसको स्टिच करने के बाद कट लगा देना है। अब हम यहाँ पर एक स्टिच करेंगे सिर्फ लाइनिंग फैब्रिक पर। जो पूरा हमारा मार्जिन का फैब्रिक है वो लाइनिंग फैब्रिक के साइड में आना चाहिए। अब बाकी साइड से स्टिच कर देंगे और एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे। कट कर दिया। अब यहाँ पे क्रॉस में पट्टी कट की है लाइनिंग फैब्रिक की, डबल करते हुए इसे हमें स्टिच कर देना है। नेक पर कट लगाना है पूरी पट्टी पर। एक स्टिच हम इसके ऊपर से करेंगे, अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर देना है। ये देखिए, इसको फोल्ड करते हुए अंदर के साइड स्टिच करेंगे। ये देखिए, दूसरा पार्ट भी इसी तरीके से स्टिच करेंगे। दोनों पार्ट स्टिच कर लिया। अब यहाँ पर पेज सेंटर पर फैब्रिक लगाना है, तो वो फैब्रिक मैं सेवन इंच का लगा रही हूँ। विड्थ में हमने इसको थ्री पॉइंट फाइव इंच रखा है और इसे हम थ्री साइड से स्टिच करेंगे। एक साइड से ये ओपन रहेगा। ये देखिए, इसको पलट लेना है। पलटने के बाद इसके कॉर्नर अच्छे से निकालना है और साइड से स्टिच कर देना है। ये देखिए, एक साइड से हम इसको फोल्ड कर देंगे। अब इसे हमें सेंटर पर इस तरीके से स्टिच करना है।
ये देखिए, इसको स्टिच कर लिया है, दूसरा पार्ट भी स्टिच करेंगे। ये देखिए, यहाँ से ऐसे आ रहा है, बैक साइड से भी फिनिशिंग दिख रही है। अब जो हमारा बैक पार्ट है उसकी नेक की width two point five inch, neck की लेंथ हम यहाँ पर रखेंगे 11.5 इंच और यहाँ पर वी लीफ नेक ड्रॉ कर लेना है। इसको हम स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर थ्री इंच पर हमें एक कट लगाना है, यहाँ पर हमारी जो डोरी है उसको हमें यहाँ पर स्टिच कर देना है। मेन फैब्रिक को राइट साइड पर, उसके ऊपर लाइनिंग फैब्रिक और नेक को और नीचे के साइड हम इसको स्टिच करेंगे। ये देखिए, कट लगाना है पूरे ही नेक पर और इसे पलट देना है। पलटने के बाद हम इस पर आयरन करेंगे, आप चाहे तो स्टिच भी कर सकते हैं। और यहाँ पर हमें हुकाई की पट्टी लगाकर इसको कंप्लीट करने लाएँ। तो नॉर्मली हुकाई की पट्टी लगानी है हमको। और अब यहाँ पर हमने मोतियों की ये लेस लगानी है, यानी कि मेरे पास मोतियों की जो लेस थी वो थी, लेकिन उसमें इतनी फिनिशिंग नहीं थी, तो मैंने उसकी इस तरह से चेन निकाल कर और फिर हम इसको टक करेंगे। तो आप क्या कर सकते हैं, इसको डायरेक्ट भी टक कर सकते हैं या फिर आपको ग्लू से इसको चिपका लेना है और फिर इसके बाद आपको इसे टक कर लेना है, जिससे कि क्या होगा, इसमें फिनिशिंग आ जाएगी। तो एक एक करके मैं इन सभी को टक कर लूँगी। ये देखिए, इस तरह से दो दो मोतियों को लेकर हमें टक कर लेना है।
तो देखिए हमने सभी साइड पर मोतियों को लगाकर हमने इसको टक कर लिया है। तो पहले आप ग्लू से चिपका लीजिए, फिर आप इसको टक कर लीजिए तो थोड़ी सी फिनिशिंग आ जाएगी इसमें। और सभी साइड पर हमने किया है, आर्म होल पर हमने पट्टी लगाकर इसको कंप्लीट कर लिया है, ठीक है। और बैक में आई की पट्टी लगाकर शोल्डर को स्टिच कर दिया है। अब इसमें हम नॉर्मली फिटिंग लगा देंगे जैसे कि हम लगाते हैं। तो ये है हमारे Blouse का फाइनल लुक। I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.